आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न हमारा है कि ऊष्मा चालकता गुणांक तथा उष्मीय प्रतिरोध की परिभाषाएँ तथा इनके मात्रक लिखिए। ठीक है, ऊष्मा चालकता गुणांक किसमें आता है? कंडक्शन वाले यानी चालन वाले चैप्टर में हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं ऊष्मा चालकता गुणांक, इसको के से, कैपिटल के से दर्शाया जाता है। तो मान लेते हैं हमारा कोई एक छड़ है, ठीक है, मान लिया छड़ है, मान लिया इसके एक सिरे का ताप हमने टी वन मान लेते हैं, टी वन डिग्री सेल्सियस है और यहाँ पे टी टू डिग्री सेल्सियस है। यदि हम लोग मान लें कि टी वन बड़ा है टी टू से, तो आपको पता है कि ऊष्मा का स्थानांतरण कहाँ होता है, उच्च ताप से निम्न ताप की तरफ होता है। मतलब यहाँ से हमारा ऊष्मा जो है, जो है क्यू मान लेते हैं, ऊष्मा क्यू प्रवाहित होगी और यहाँ से हमारा जो है बाहर निकल जाएगी। इस प्रकार हमारा क्यू प्रवाहित होगी। अगर मान लें जो है इस समांतर फलक है, इन पे हर समांतर फलक का क्षेत्रफल हमारा ए है, ठीक है, और मान लेते हैं इनके दोनों फलकों के बीच की दूरी अगर एल है, मतलब हम यहाँ पे मान लेते हैं ये लंबाई जो यहाँ से यहाँ तक है एल मान लेते हैं, ठीक है। तो हमें पता है कि क्यू क्या होता है, कि ये होता है जो हमारा ऊष्मा प्रवाह की दर होती है टी समय में, वो क्या होता है, क्यू अनुक्रमानुपाती होता है किसके, हमारा एक तो क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है, दूसरा किसके अनुक्रमानुपाती होता है, दोनों ताप में अंतर यानी कि T one minus T two, ठीक है, और हमारा किसके अनुक्रमानुपाती होता है, ऊष्मा टी यानी समय के अनुक्रमानुपाती होता है, और जो उनके बीच की दूरी एल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। ये हमें पता है क्यू की परिभाषा से होता है। तो यहाँ से जब हम लोग क्यू को एक साथ लिखेंगे तो इसको ऐसे ऐसे लिख सकते हैं हमें, सॉरी के नहीं आएगा अभी, अनुक्रमानुपाती चिन्ह जब हटाते हैं तो क्या आता है हमारा, ये आता है A T one minus T two और टी बटा एल, ठीक है, ये अनुक्रमानुपाती है उसका इसका। तो यहाँ से क्यू जब बराबर करेंगे तो एक हमारा नियतांक आएगा capital K, capital K A T one minus T two गुणे टी यानी कि समय बटा एल लंबाई, ठीक। ये हमारा क्या होता है, उष्मा की, सॉरी उष्मा होता है, कितनी प्रवाहित हो रही है उष्मा, ये हमारा क्यू का मान है, ठीक है, इतनी जूल उष्मा प्रवाहित हो रही है। और जो यहाँ पे नियतांक आया है के, इसी को कहते हैं उष्मा चालकता गुणांक, ठीक है, जहाँ पे के क्या है, के को बोला जाता है उष्मा चालकता गुणांक। यहाँ से इसकी अगर हम परिभाषा देना चाहें, इसको मैं समीकरण एक लिख देता हूँ, तो परिभाषा क्या होगी, ठीक है, अब यहाँ पे परिभाषा के लिए मानना पड़ेगा। यदि मान लेते हैं कि हमारा ए का मान जो है, क्षेत्रफल जो है एक मीटर स्क्वायर है, ठीक है, उनके बीच की दूरी जो है सिरों के यानी लंबाई जो है एक मीटर है, ठीक है, और डेल्टा टी यानी कि T one minus T two जो है एक डिग्री सेल्सियस हो, और समय टी हमारा क्या हो, एक सेकंड के लिए इसमें धारा प्रवाहित हो रही हो, सॉरी धारा कह रहा हूँ, ऊष्मा का प्रवाहन हो रहा है, तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा हमारा, के के बराबर हो जाएगा। यहाँ से परिभाषा हमारी बन के आएगी। क्या परिभाषा आप लिखेंगे, ये जो सारी चीज़ें यूज की हुई इसका जो हमने माना है, तो यह इसका इस्तेमाल करके हम लोग परिभाषा यहाँ देंगे कि किसी पदार्थ का ऊष्मा चालकता गुणांक ऊष्मा की वह मात्रा है जो कि अस्थायी अवस्था में उस पदार्थ के एक मीटर लंबाई तथा एक मीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में एक सेकंड में प्रवाहित हो रही है, ठीक है, जबकि दोनों छड़ों के सिरों का ताप एक डिग्री सेल्सियस हो, ठीक है, ये हमारी इसकी परिभाषा हो जाएगी, ठीक है, यहाँ से आप बना सकते हैं, यहाँ से जो सब माना है यहाँ से इसकी परिभाषा बन जाएगी। तो साथ ही साथ ये ध्यान देना कि हमारा ऊष्मा स्थानांतरण जो होता है छड़ के सिरों के लंबवत होता है हमेशा, जब जो हमारा ऊष्मा प्रवाह होता है छड़ के सिरे हैं इसके लंबवत प्रवाहित होती है ऊष्मा, ठीक है, क्यू जो है हमेशा लंबवत दिशा में होती है। अगर हमारा इस प्रकार हो, मान लो आपका कोई ये है तो इस दिशा में होती है, जिस प्रकार भी हो हमेशा छड़ के सिरों के लंबवत ही प्रवाहित होती है, ठीक है। अब यहाँ से हमें के का मात्रक लिखना है तो समीकरण एक से हम क्या लिख सकते हैं, मात्रक के लिए समीकरण एक का इस्तेमाल करते हैं। तो के बराबर क्या करते हैं, के का मान निकालते हैं, तो के बराबर हो जाएगा हमारा क्यू गुणे एल बटा A into T into T one minus T two यानी कि डेल्टा टी, ठीक है। अब यहाँ से हम मात्रक इसका के का मात्रक देखते हैं क्या होगा, ठीक है। हमें मात्रक पूछा है तो मात्रक यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए क्यू का मात्रक क्या होगा, क्यू हमारी ऊष्मा है, ऊष्मा का मात्रक क्या होता है, एसआई मात्रक में लिखें तो जूल लिख दें, नहीं तो किलो कैलोरी या कैलोरी भी होता है हमारा। मैं इसको एसआई मात्रक में लिख रहा हूँ तो जूल। अब लंबाई का मात्रक होता है मीटर बटे में क्षेत्रफल का मात्रक क्या होगा, मीटर स्क्वायर, समय का सेकंड और डेल्टा टी का हमारा डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ से एक मीटर से एक मीटर काट दीजिए, क्या हो जाएगा यहाँ से मात्रक आपका, ये हो जाएगा जूल पर मीटर सेकेंड डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसको एक और नाम से, मतलब हमारा इसका एक और मात्रक है, क्योंकि हम जानते हैं कि जूल पर सेकंड को क्या बोला जाता है, वॉट, ठीक है। तो यहाँ से जूल बटे सेकंड को आप अगर वॉट लिखेंगे तो इसका एक और मात्रक लिख सकते हैं, क्या होता है, वो होता है वाट पर मीटर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। दोनों मात्रक इसके सही हैं, आप कोई भी लिख सकते हैं। दूसरा हमारा है, अब हमसे पूछ रहा है, एक तो हमारा ऊष्मा चालकता गुणांक हो गया, दूसरा है उष्मीय प्रतिरोध, ठीक है, जिसको कैपिटल आर से दर्शाया जाता है, ठीक से दर्शाएँगे, इसको बहुत आसान है, इसको आर से दर्शाया जाता है, इसकी परिभाषा भी देख लीजिए। पहले हम इसको सूत्र इसका देखते हैं कैसे होता है। जैसे आपने विद्युत प्रतिरोध पढ़ा है, कोई तार होता है तो इसमें विभवांतर वी होता है और धारा आई प्रवाहित हो, तो आपने पढ़ा है कि जो विद्युत प्रतिरोध होता है, ठीक है, आर मैं सी लिख देता हूँ क्योंकि ये मैं इसको आर से दिखा रहा हूँ उसमें प्रतिरोध को, तो ये होता है वी बटा आई को ओम्स लॉ से आपने पढ़ा है, ये होता है हमारा विद्युत प्रतिरोध। तो अब देख रहे हैं कि अगर हमारा ये इसी परिभाषा से हमारा दूसरा इसकी भी हमारा उसमें यानी थर्मल रेजिस्टेंस भी आ जाएगा, ठीक है। देखिए ध्यान से क्या होता है। अब आपने क्या देखा कि यहाँ तब तार था, ये पढ़ा था, तार में क्या होता है, दो बीचों के बीच में जब विभवांतर होता है और उसमें जब आवेश का प्रवाह होता है तो हमारा जो है आर आता है, मतलब वैद्युत प्रतिरोध आता है। इसी प्रकार हमारा अगर कोई छड़ हो तो इसमें विभवांतर क्या है, जैसे इसमें विभवांतर था, इसमें तापांतर है, ठीक है। और इसमें क्या प्रवाहित हो रहा था, आवेश प्रवाहित हो रहा है, इसमें क्या प्रवाहित हो रहा है, ऊष्मा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो इसमें विभवांतर बटे हमारा ऊष्मा, सॉरी धारा थी, इसमें क्या है, सॉरी आवेश था, ठीक, धारा हमारी क्या है, धारा जो होती है आवेश प्रवाह की दर होती है, तो इसमें हमारा जो है ऊष्मा प्रवाह की दर हम लिखेंगे, यहाँ पे विभवांतर था, यहाँ तापांतर लिखेंगे, यानी कि हमारा आर जो होगा तापांतर यानी T one minus T two बटे ऊष्मा प्रवाह की दर यानी कि Q बटा T, इसे हम लोग H से दिखाते हैं। तो T one minus T two बटा एच, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, उष्मीय प्रतिरोध। यहाँ से आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं इससे तुलना करके, ठीक है। अब आप जानते हैं हमने समीकरण एक से क्या लिख सकते हैं, समीकरण एक से अगर हम लोग Q बटा T लिखें, जिसको H लिखेंगे, क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा K A T one minus T two बटा एल। अब T one minus T two बटा एच क्या हो जाएगा, हमें T one minus T two बटा एच निकालना है यहाँ से, तभी आर मिलेगा। तो T one minus T two बटा एच क्या हो जाएगा, एच को इधर लाते हैं, एल बटा के ए हो जाएगा, ये एल बटा के ए बराबर हो जाएगा T one minus T two ये बटे में एच, और ये किसके बराबर हो गया, आर के। यही हमारा क्या है, उष्मीय प्रतिरोध, ठीक है। ये तो इसका सूत्र हो गया। इसकी परिभाषा अगर हम देखें तो क्या होगा, परिभाषा हो जाएगी किसी चालक के सिरों पर तापांतर तथा ऊष्मा प्रवाह की दर यानी एच के अनुपात को क्या कहते हैं, उष्मीय प्रतिरोध कहा जाता है। यहाँ से ये परिभाषा आप बना लेंगे। अब इसका मात्रक भी देख लेते हैं हम लोग, यहाँ से सूत्र से हम लोग इसका मात्रक भी निकाल सकते हैं। मात्रक क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे T one minus T two यानी हमारा इसका मात्रक क्या हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस बटे एच का मात्रक एच हमारा क्यू बटा टी है, तो जूल पर सेकेंड, ठीक है, तो जूल पर सेकेंड था हमारा, ठीक है, क्यू बटा टी है तो सेकेंड को ऊपर ले जाइए, ठीक है, ये हमारा आ जाएगा डिग्री सेंटीग्रेड सेकेंड पर जूल, ठीक है। या तो यहाँ से लिख सकते हैं या तो यहाँ से भी बना सकते हैं, दोनों का मात्रक सेम आएगा। या इस नाम से आप इसको देख सकते हैं या इसका हम लोग देख सकते हैं इसको सेकेंड, ठीक है, second degree centigrade, degree centigrade sorry बटे किलो कैलोरी, ठीक है, दोनों मात्रक इसके करेक्ट हैं, जो भी चाहें आप लिख सकते हैं, ठीक है, थैंक यू।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।